नमस्कार, मैं लिथोमोंग चांग आपका स्वागत करता हूं HornbillTV Bharat पर। आइए आज की सबसे बड़ी खबर देखते हैं, जिसमें विपक्षी दल कांग्रेस ने आज अपना मैनिफेस्टो रिलीज किया है। लोकसभा चुनाव की तारीखें जिस तरह निकट आती जा रही हैं, इसी के साथ कांग्रेस ने 5 अप्रैल यानी कि आज लोकसभा चुनाव के लिए अपना घोषणा पत्र प्रकट किया, जिसमें न्याय के 5 मौलिक सिद्धांतों के प्रति अपने समर्पण को उजागर किया गया। घोषणा का आयोजन पार्टी के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे द्वारा किया गया, जिनके साथ पूर्व पार्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी और राहुल गांधी भी थे। आईसीसी के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, पार्टी के दिग्गज राहुल गांधी, सोनिया गांधी, पी चिदम्बरम और के सी वेणुगोपाल के साथ नई दिल्ली में आईसीसी के मुख्यालय पर लोकसभा चुनाव के लिए पार्टी का घोषणा पत्र सार्वजनिक रूप से प्रस्तुत किया गया। कांग्रेस के पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कांग्रेस के घोषणा पत्र पर टिप्पणी की, जिसमें उन्होंने कहा कि इस घोषणा पत्र को देश के राजनीतिक इतिहास में न्याय का दस्तावेज के रूप में याद किया जाएगा। उन्होंने बताया कि राहुल गांधी के नेतृत्व में चलाई गई भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान 5 स्तंभों पर ध्यान केंद्रित किया गया: युवा न्याय, किसान न्याय, नारी न्याय, श्रमिक न्याय और हिस्सेदारी न्याय। इन 5 स्तंभों में से 25 गारंटीज निकली और हर गारंटी किसी न किसी को लाभ प्रदान करती है।
हमारा ये घोषणा पत्र देश के राजनीतिक इतिहास में न्याय के दस्तावेज के रूप में याद किया जाएगा। राहुल जी के नेतृत्व में चली भारत जोड़ो न्याय यात्रा में 5 पिलर्स पर ध्यान केंद्रित किया गया था। यात्रा के दौरान युवा न्याय, किसान न्याय, नारी न्याय, श्रमिक न्याय और हिस्सेदारी न्याय की घोषणा की गई थी। जहां कहीं भी हम गए, इन न्याय की बात हमने करी थी और इसकी गारंटी भी हमने दी है। इन 5 पिलर्स में से 25 गारंटी निकलते हैं। हर 25 गारंटी ने किसी ना किसी को लाभ मिलने का इसके अंतर्गत यहाँ पर हमारे मैनिफेस्टो में भी है और इसके लिए जो हम पहले से ही करते हुए आए हैं वो भी हमने इसका उल्लेख किया है। मैं कुछ बातें आपके सामने रखना चाहता हूं। खासकर युवा न्याय के तहत हर शिक्षित युवा की पहली नौकरी अप्रेंटिसशिप के साथ पक्की हो जाए, ऐसी एक गारंटी हम दे रहे हैं। और उसके लिए हम एक लाख रुपए, उसके लिए हम एक अप्रेंटिसशिप कोर्स करने वालों को खर्च करेंगे। और इससे यह फायदा होगा, किसी ना किसी जगह उसको पक्की नौकरी मिलेगी, क्योंकि ये स्किल डेवलपमेंट के तहत और बहुत से इंडस्ट्रीज में इनको काम मिलेगा। नारी न्याय के तहत गरीब परिवार की महिला को सालाना एक लाख की मदद देंगे। कोई तालियां नहीं बजा रहे, क्या बात है। गरीब परिवार की महिला को सालाना एक लाख की मदद देंगे। और किसान न्याय के तहत किसानों की कर्ज माफी और एमएसपी कानून की गारंटी भी हम देंगे।
कांग्रेस के सांसद पी चिदम्बरम ने कहा कि वर्षों से राजनीतिक पार्टियों ने, खासकर दल बदलू नेताओं ने संविधान की दसवीं अनुसूची की सीमाओं को उजागर किया है। उन्होंने यह भी जोड़ा कि दसवीं अनुसूची को संशोधित किया जाना चाहिए। उन्होंने इसके अतिरिक्त यह भी कहा कि हमारा स्थान यह है कि दल बदलू होते ही वह तुरंत अयोग्य ठहराए जाने चाहिए।
सवाल यह है कि आप लोगों ने एक प्रॉमिस किया है अपने मैनिफेस्टो में कि जो लोग पार्टियां छोड़कर जाते हैं, चुने हुए लोग, उनके लिए आप अमेंडमेंट करेंगे, टेंथ शेड्यूल में डालेंगे कि ताकि उनकी मेंबरशिप अपने आप बर्खास्त हो जाए। क्या इस तरीके की परिस्थितियां जो आज बन रही है, खासकर आपकी पार्टी इसको देख रही है, इसको ध्यान में रखते हुए आप लोगों ने मैनिफेस्टो में इसको डाला है?
You are asking about the anti-defection law, which is now in the 10th schedule. Over the years, political parties, especially defectors, have exposed the limitations of the 10th schedule. So the 10th schedule has to be amended.
Check.
What is he saying? The 10th schedule is to be amended. Our position is that moment a defection takes place, he should be instantly disqualified.
कांग्रेस के सांसद राहुल गांधी ने उल्लेख किया कि भारत गठबंधन ने एक ही विचारधारा में चुनाव को साथ लड़ने का निर्णय लिया था। उन्होंने इसके अलावा यह भी दर्ज किया कि चुनाव के बाद गठबंधन नेता और प्रधानमंत्री के बारे में समूह के संविधान पर निर्णय लेगा।
राहुल जी, 2009 में आपको भी याद होगा, उस वक्त मैनिफेस्टो में दो तस्वीरें थी, मनमोहन सिंह जी की और सोनिया गांधी जी की। पूछा गया था पीएम कैंडिडेट कौन होगा, सोनिया जी ने अपनी तस्वीर छुपा ली थी। आज दो तस्वीरें हैं, राहुल गांधी जी की और खड़गे जी की। कोई तस्वीर छुपाएंगे, कोई दिखाएंगे?
नहीं, ये आप, आप बड़े डिस्ट्रैक्शन वाले क्वेश्चन पूछते हो। अ, देखिए, इंडिया गठबंधन में डिसीजन लिया गया है कि हम मिलकर एक साथ आइडियोलॉजिकल चुनाव लड़ रहे हैं। चुनाव जीतने के बाद लीडर कौन होगा, प्राइम मिनिस्टर कौन होगा, वो पूरा का पूरा जो, अ, कोलिशन है वो मिलकर डिसाइड करेगा। Thank you.
Congress द्वारा कई महत्वपूर्ण पहलुओं की घोषणा भी की गई है। महालक्ष्मी योजना का प्रस्तावना गरीब भारतीय परिवारों को वार्षिक रूप से एक लाख रुपए प्रदान करना, जो आय वर्गीकरण के सम-, सीमांत के नीचे आते हैं। खेल संघों के लिए ओलंपिक चार्टर के अनुपालन की नियमों की सुनिश्चित करने वाले कानून का प्रारूपण, साथ ही युवा खिलाड़ियों के लिए मासिक दस हजार रुपये की छात्रवृत्तियों का प्रदान। दो हज़ार पच्चीस से महिलाओं के लिए केंद्र सरकारी नौकरियों का पचास परसेंट का आरक्षण, सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए राजस्थान मॉडल का कार्यान्वयन, पच्चीस लाख रुपए तक का कैशलेस बीमा प्रदान करना, वरिष्ठ नागरिकों, विधवाओं और विकलांग व्यक्तियों के पेंशन के लिए केंद्र सरकार के योगदान में मासिक एक हजार रुपए की वृद्धि। स्वामीनाथन आयोग द्वारा सिफारिश की गई कृषि उत्पादों के न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी की गारंटी, मौजूदा जीएसटी कानून, कानूनों का जीएसटी 2.0 के साथ प्रतिस्थापन, जिसमें एक हल्का मात्रा का कर दर होगा। अगले दशक में जीडीपी को दो गुना करने का समर्थन। कांग्रेस का घोषणा पत्र वादा करता है कि पचास प्रतिशत आरक्षण सीमा को हटाया जाएगा। जाति गणगणना और कानूनी एमएसपी गारंटी, प्रशासनिक चुनाव, कानूनी कानूनों में संविदा के साथ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जिसको हम ईवीएम कहते हैं, इस पर निगरानी के लिए संशोधन करने का प्रतिबद्धता। इसके अतिरिक्त कांग्रेस व्यक्तिगत स्वतंत्रता का सम-, सम्मान करने का वचन देती है, जिसमें भोजन, पोशाक, प्रेम, विवाह, यात्रा और निवास के विकल्प शामिल हैं। वे संसद के सदस्यों या राज्य विधानसभाओं के सदस्यों को अपनी मूल दल से भटकने पर स्वचालित रूप से अयोग्य करने के लिए संविधान की 10वीं अनुसूची में संशोधन करने का भी वादा करती है। लोकसभा चुनावों की गहमागहमी अपने चरम पर है। एनडीए और इंडिया गठबंधन ने उत्तर प्रदेश में अपना प्रभाव दिखाया है। प्रत्याशी चयन की प्रक्रिया जारी है और संशोधनों के बावजूद 80 सीटों वाले उत्तर प्रदेश में महत्वपूर्ण मुद्दे गायब दिख रहे हैं। इस परिस्थिति के प्रकार के संदर्भ में HornbillTV के राजनीतिक संपादक ऋषि भारद्वाज ने इस चुनाव के लिए महत्वपूर्ण मुद्दों को निर्धारित करने का प्रयास किया। आइए एक नजर डालते हैं।
उत्तर प्रदेश की राजनीति हमेशा से देश को बदलने वाली रही है। जहां लोकसभा चुनाव में जो मुद्दे होते थे वो देश के मुद्दे होते थे, वो चाहे राम मंदिर का मुद्दा हो, महंगी सब्जी का मुद्दा हो, बेरोजगारी का मुद्दा हो। लेकिन ये पहला इलेक्शन ऐसा है जब ऐसा लग रहा है कि पक्ष या विपक्ष किसी के पास भी कोई मुद्दा ही नहीं है। तो ऐसे में ये बात करने के लिए हमारे साथ आज वरिष्ठ पत्रकार दिनेश शर्मा जी मौजूद हैं, जिनसे हम ये जानेंगे कि आखिर ये कैसा चुनाव है जिसमें कोई मुद्दा ही नहीं है। यहाँ पर जो बातें हो रही हैं वो ये हो रही हैं कि कोई रूठ रहा है, कोई किसी को मना रहे हैं। समाजवादी पार्टी अभी तक ये नहीं तय कर पाई है कि आखिर में उनकी कौन सी लोकसभा सीट से कौन सा एक प्रत्याशी होगा। कभी एक आता है, कभी उसको हटा लेते हैं, कभी उसकी विदाई हो जाती है, कभी वो अंदर हो जाता है। और, अ, एनडीए की अगर बात करें तो भारतीय जनता पार्टी को सबसे ज़्यादा जो उम्मीदें हैं वो भी उत्तर प्रदेश से ही हैं, लेकिन अभी भी बहुत सी ऐसी सीटें हैं जहाँ पर वो ये तय ही नहीं कर पा रहे हैं कि उनका प्रत्याशी कौन होगा। तो आइए पहले हम बात करेंगे दिनेश शर्मा जी से और उसके बाद युवा जोश हमारे साथ खड़ा हुआ है, जिसको, आ, आप इस तरह से भी जानते होंगे कि अभी उत्तर प्रदेश में जो सिपाही भर्ती घोटाला हुआ था, इस घोटाले को उजागर इन्होंने ही किया है। तो आज उनसे भी बात होगी और युवा जोश के साथ में एक अनुभव का जो हमारे साथ संगम खड़ा हुआ है, आज हम इन दोनों से ही बात करेंगे। तो दिनेश जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। दिनेश जी, ये बताइए कि जिस तरह से ये पहला इलेक्शन ऐसा हो रहा है जिसमें कोई मुद्दा ही नहीं है, तो ये बात मैं सच मतलब समझ पा रहा हूँ या मैं कुछ गलती कर रहा हूँ इसको समझने में?
देखिए, ऐसा है कि जितने भी आम चुनाव होते हैं अक्सर आप देखते हैं कि पाँच साल ये लोग मुकदमे मुद्दे इकट्ठा करते हैं, अपनी मेहनत करते हैं, प्रत्याशी पाँच पाँच साल तक मेहनत करते हैं, तो मुद्दा जो है चुनाव आते आते गायब हो जाते हैं और तात्कालिक मुद्दे चुनाव पर हावी हो जाते हैं।
नहीं तो मुझे तो ऐसा भी नहीं लग रहा कि कोई तत्कालिक मुद्दा है, क्योंकि राम मंदिर की बात होती थी, राम मंदिर भी लगभग गायब ही है, क्योंकि राम मंदिर पे अगर इतना उनको प्रभाव होता है राम मंदिर का, अगर उनको लग रहा होता है कि राम मंदिर बनाने के बाद से सीटें जो है बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी हैं या बहुत कुछ हो गया है, तो वो अपने फटाफट सारे प्रत्याशी वो घोषित कर चुके होते ना।
मैं ये बात आपसे इस तरह से कह, कहूँगा कि देश इस पूरे क्या नाम है, मेरे अपने सामने अड़तीस साल के पत्रकारिता जीवन में जो मैंने देखा है वो ये है कि जो असल मुद्दे हैं, विकास का मुद्दा होता है, ये गायब हो जाता है और तात्कालिक मुद्दे पूरे चुनाव के अंदर हावी रहते हैं।
शिवम, ये बताइए कि आप एक युवा हो, आपके लिहाज से इस चुनाव में क्या मुद्दा होना चाहिए?
देखिए, मुझे जो लगता है, जैसे कि अभी जैसा कि भैया ने बताया, हम लोग इनसे सीख भी रहे हैं, बट उत्तर प्रदेश के, मुझे लगता है उत्तर प्रदेश का जो मुद्दा है, उत्तर प्रदेश में बेरोजगारी मुद्दा है। उत्तर प्रदेश में लड़के निकल के आते हैं सड़कों पे, तीन तीन धरने पे बैठते हैं कि हमारा पेपर लीक हो गया है, हम लोग रिक्वेस्ट करते हैं। और उत्तर प्रदेश के एक डिप्टी सीएम है केशव प्रसाद मौर्य, ये बताते हैं विपक्ष का आंदोलन है। जब उनको हम डेढ़ सौ पन्नों की फाइल सबमिट करते हैं तब वो मानते हैं कि पेपर लीक हुआ है, और उसके बाद कार्रवाई के नाम पे क्या होता है, एसआईटी गठित करते हैं, पकड़ते हैं। उनके घर तो बुलडोजर नहीं चला जिन्होंने पेपर लीक कराया था। और किसी कमजोर या गरीब का विषय होता है तो उसके अगर किसी का सरनेम टाइटल कुछ चेंज होता है तो उसके घर बुलडोजर पहुंच जाता है। तो हम लोगों का ये मानना है कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो मुद्दा होगा वो बेरोजगारी का मुद्दा होगा, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का मुद्दा होगा। राम मंदिर ठीक है, हम लोग जय श्री राम बोल रहे हैं, मैं, मैं ट्रू सनातनी हूँ, हम लोग दर्शन भी करने जा रहे हैं, सुबह सुबह डेली उठ के पूजा भी करता हूँ, बट उत्तर प्रदेश के जो मुद्दे हैं इन पे बात होनी चाहिए। प्रधानमंत्री जी एक तरफ करते हैं, एक तरफ खुद ही कहते हैं अस्सी अस्सी अप्रॉक्सीमेटली इक्यासी करोड़ लोगों को आ, वो फ्री में गल्ला दे रहे हैं। हम लोग किस तरफ की कल्पना की बात कर रहे हैं कि हम लोग एक तरफ फ्री रेवड़ी वाले उन्हीं का भाषण देते हैं और 80 करोड़ लोगों को गल्ला दिया जा रहा है फ्री में। कितने दुख का विषय है कि इतने लोगों को फ्री में अनाज देने की अभी भी इस देश में आवश्यकता है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है जो वास्तविक मुद्दे हैं,
नहीं, कौन से मुद्दे, मतलब वही एक तो ये बेरोजगारी का हो गया, और कौन कौन से मुद्दे हो सकते हैं जिस पे बात होनी चाहिए?
नहीं नहीं, एक तो बेरोजगारी का हो गया, और कोई भी एग्जाम अगर एक कंडक्ट करा रहे हैं तो उसको सुचारू रूप से कंडक्ट कराएं। मतलब एक एग्जाम कंडक्ट कराने के लिए आपको एसआईटी गठित करनी पड़ रही है, कितनी दुख का विषय है। दूसरा मुझे लगता है महंगाई, महंगाई डे बाय डे, एक छात्र कहीं पढ़ने जाता है, लोग बात नहीं कर रहे हैं, रूम लेके रहता है, खुद रहना पड़ता है, खुद खाना बनाता है, उसके भी खर्चे लगभग बढ़ जाते हैं। तो गुणवत्तापूर्ण शिक्षा कैसे हो, तथा साथ में हमें ये भी बात करना चाहिए कैंपस प्लेसमेंट, जैसे कि अभी सर ने बताया, इन्होंने फॉरेन का एक आध एग्जाम्पल दिया, हम लोग बड़ी सिटीज़ की तरफ बढ़ते हैं तो फॉर मुझे लगता है कॉलेज प्लेसमेंट की जो हम बात करते हैं, अभी भी जो हम गांव की तरफ बढ़ें, जितने छोटे स्मॉल सिटीज़ हैं वहाँ पे कॉलेजेस हैं, बच्चे केवल डिग्री लेकर निकल जाते हैं, उनको नौकरी नहीं मिल रही है। तो हमें कहीं ना कहीं सरकार से ये भी उम्मीद है कि वो एक प्रयास करें, कोई ऐसा सुटेबिलिटी करें कि कैंपस से जब उनकी पढ़ाई कंप्लीट हो तो कैंपस से ही मुझे लगता है।
विपक्षी भारत संघ का चुनाव घोषणा पत्र जो जारी किया गया है उसमें 25 प्रकार की गारंटियां उल्लेखित हैं। पत्र में मजदूरों, किसानों, युवाओं और महिलाओं पर ध्यान देकर लगभग सभी वर्गों को प्रेरित करने का प्रयास किया गया है। पत्र में महिलाओं को वार्षिक रूप में 1 लाख रुपए प्रदान करने के बारे में भी बात की गई है। साथ ही युवाओं को 30 लाख सरकारी नौकरियां प्रदान की जाने की भी उल्लेख है। पत्र में मनरेगा के कामगारों को रोजगार की दिनचर्या में 400 रुपये की दर पर वेतन देने के बारे में भी कहा गया। इसी तरह पत्र में 25 प्रकार की जो गारंटियां पर चर्चा करके समाज के सभी वर्गों को प्रेरित करने का प्रयास किया जा रहा है। HornBillTV ब्यूरो मुख्य अनूप चौधरी ने इस मुद्दे पर सामान्य जनता से बात की। क्या विपक्ष का घोषणा पत्र वास्तव में उसके लिए एक जीवन रेखा साबित होगा या यह मोदी की गारंटियों के सामने टूट जाएगा? सुनिए लोगों ने क्या कहा है।
नमस्कार, मेरा नाम अनूप चौधरी है और आप देख रहे हैं HornBillTV. आज बात करेंगे कांग्रेस की घोषणा पत्र की। कांग्रेस ने घोषणा पत्र अपना जारी कर दिया है जिसमें 25 तरह की गारंटी दी है, जिसमें किसानों को केंद्रित है ये जो घोषणा पत्र है, युवाओं को केंद्रित है और मनरेगा में 400 रुपये मजदूरी देने की भी बात कही है, 30 लाख सरकारी नौकरी देने की बात कही है और 5000 युवाओं के लिए जो है स्टार्टअप फंड भी देने की व्यवस्था की है। ऐसा, ऐसी तमाम बातें कही हैं घोषणा पत्र में 25 तरह की गारंटी के साथ कि अगर वो सरकार बनती है, इंडिया की सरकार बनती है तो 25 गारंटी है वो पूरी करेंगे। और सबसे बड़ी बात कही कि 1 लाख रुपए महिलाओं को सालाना देंगे। हम इसी मुद्दे पर लोगों से बात करेंगे, युवा भी हैं, महिलाएं भी हैं, उनसे बात करेंगे कि घो-, कांग्रेस का घोषणा पत्र उनके लिए कितना कारगर साबित होगा। क्या नाम है आपका?
अवनींद्र कुमार सिंह।
अवनींद्र जी, आज कांग्रेस ने अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया, युवाओं को लेकर बातें कही गई हैं, किसान जो किसान हैं और बेरोजगारी को बड़ी समस्या बताई गई है, बेरोजगारी को मुद्दा रख के उसमें तमाम बातें केंद्रित की गई हैं। 400 रुपये मनरेगा में देने की बात कही है। क्या लगता है कांग्रेस का जो घोषणा पत्र है आप उसको किस नज़र से देखते हैं?
देखिए, घोषणा पत्र कांग्रेस का जो किसान माफी को लेके, इसके पहले भी गवर्नमेंट ने एक बार माफ किया था किसान गवर्नमेंट, तो इससे हो सकता है कुछ इनका वोट बैंक बढ़ जाए किसान को लेके।
जो हमारी अपनी राय है, ये इनकी योजनाएं सही हैं किसान को लेकर।
जिस तरह से घोषणा पत्र में बातें कही गई हैं, क्योंकि बेरोजगारी को बहुत बड़ा मुद्दा बनाया गया है कांग्रेस के घोषणा पत्र में, ऐसा उसमें जिक्र किया गया है और यही वजह है कि उस मुद्दे को लेकर ही 25 तरह की गारंटी दी है, जिसमें प-, 1 लाख रुपए महिलाओं को सालाना देने की भी बात कही गई है, 400 रुपये मनरेगा जो मजदूर होते हैं, जो तबका, जो छोटे तबका होता है, उसको 400 रुपये देने की बात कही गई है। आखिर सत्ता पक्ष इसको क्यों नहीं कर पाया अभी तक?
देखिए, कहने की बात है, इसके पहले इन्होंने कहा था कि हम दे देंगे, राजस्थान में भी इन्होंने किसान को नहीं दे पाए, ये कहाँ से देंगे, ये इनको मेन चीज़ इनके पास पड़ रही है।
नहीं नहीं गलत, ये हिमाचल प्रदेश में, ये सॉरी माफ़ कीजिएगा, अभी इनकी सरकार बनी थी अभी दूसरे राज्य में, वहाँ पे जो वादा किया था कांग्रेस ने उसको पूरा किया।
नहीं, राजस्थान में, हाँ सर, राजस्थान को लेकर भी इसी सरकार बनी थी, किसान को देंगे, बाद में इन्होंने दे नहीं पाए किसान को। ये ये कहाँ से देंगे, ये चीज़ इनको डिसाइड करनी कि हम जो माफ़ कर रहे हैं सारे किसान के, ये कहाँ से देंगे पैसा, क्योंकि हर गवर्नमेंट ये नहीं कर रही है।
हिमाचल,
क्योंकि यूपी का भी चुनाव हुआ था तो कहा गया था हम किसान माफ़ी नहीं कर पाएंगे, ये बजट कहाँ से आएगा माफ़ के लिए।
हिमाचल में I think Himachal की किसी बात की, हिमाचल प्रदेश।
नहीं, एक प्रदेश नहीं, देखिए ये पूरे इंडिया का चुनाव, एक प्रदेश में तो गवर्नमेंट दे सकती है, छोटा उनका बजट है, लेकिन हम पूरे इंडिया के लिए उन्होंने किया है माफ़ी के लिए, तो ये पूरे इंडिया में पैसा कहाँ से देंगे ये चीज़ ये।
अच्छा ठीक है, आपने अपनी बात की, और भी लोगों से बात करेंगे। क्या नाम है आपका?
नितिन नितिन सिंह।
हाँ, नितिन जी, जिस तरह से कांग्रेस ने अपना घोषणा पत्र जारी किया है लोगों को लुभाने के लिए, उसमें गरीब भी है, किसान भी है, अ, नौजवान भी है, और जो छ-, छोटे तबके का मजदूर होता है मनरेगा, उसको भी 400 रुपये देने की बात कही है, और जो युवाओं के लिए स्टार्टअप फंड 5000 देने की बात कही है, अगर उनकी सरकार केंद्र में बनती है तो कितना आप कारगर मानते हैं और किस नज़र, किस नज़र से देखते हैं कांग्रेस का घोषणा पत्र?
देखिए, जो घोषणा पत्र कांग्रेस ने आज जारी किया है मैनिफेस्टो, मुझको लगता है कि ये संजीवनी शायद ना बन पाए कांग्रेस के लिए। इनकी जो घोषणाएं उसमें है, नो डाउट महिलाओं का सम्मान हो रहा है उसमें, गरीब तबके के जो मजदूर वर्ग भाई हैं उनका भी बढ़ोतरी हो रही है इनकम में, इवन रोजगार की बात भी की जा रही है। लेकिन क्या ये घोषणा पत्र वोट में तब्दील कर पाएगा या नहीं तब्दील कर पाएगा, मुख्य बात ये है देखने वाली। कारण ये है कि जो भी इन्होंने महिलाओं को लेकर घोषणा की या युवाओं को लेकर घोषणा की है या नौकरी को लेकर घोषणा की है, उस पर वर्तमान की सरकार जो है जो कार्य कर रही है कहीं ना कहीं संतोषजनक है। हम ये नहीं कह सकते कि सरकार ने कार्य नहीं किया है, सरकार कार्य कर रही है। हाँ, प्रश्न चिन्ह हम कांग्रेस में जरूर लगा सकते हैं। विगत साठ वर्षों में इनका सरकार, मतलब आज़ादी के बाद से कांग्रेस ही थी भारत में, कोई नहीं था इसके अलावा। इन्होंने अगर ग्राउंड लेवल से काम किया रहा होता तो मुझको ये उम्मीद है कि शायद इनके अलावा कोई दूसरा पनप ना पाता। कमियां थी इनके अंदर में, इनकी नीतियों में कमियां थीं, इसी वजह से आज स्थिति ये है जो कांग्रेस जननी मानी जाती है पॉलिटिकल पार्टीज़ की, आज अपना अस्तित्व कहीं ना कहीं बचाने में जगह ढूंढ रही है।
नहीं, जिस तरह से युवाओं के लिए 30 लाख नौकरी और युवाओं के लिए सरकारी नौकरी एक सपना बराबर होता है, तो कहीं ना कहीं युवाओं को लुभाने वाला नहीं है युवा, क्योंकि
नहीं देखिए, नौकरी, मेरा कहने का मतलब ये है कि वाई जॉब, आप सेल्फ मतलब एंटरप्रेन्योर,
तो स्टार्टअप भी फंड देने की भी बात तो कही है घोषणा पत्र में।
वही मैं कह, देखिए स्टार्टअप की अगर आप बात करते हैं 2014 से लेकर के 2000 अभी ये जो हमारा चल रहा है 22-23 जो है, इसमें अगर आप देखेंगे जितने भी स्टार्टअप्स हुए हैं लगभग 100 के ऊपर ऐसे स्टार्टअप हैं जो यूनिकॉर्न कंपनीज में काउंट करते हैं, और वो 100 के ऊपर जो कंपनीज हैं लगभग पैंतीस हज़ार से सॉरी पैंतीस लाख से ज़्यादा जो है उन्होंने रोजगार उत्पन्न किए हैं भारत में जो है। तो मेरा कहने का मतलब है कि कुछ नया नहीं है इनके पास कहने को, बहुत दमदार नहीं है इनका मैनिफेस्टो, मतलब इतना दमदार नहीं है, इतना मजबूत नहीं है कि इनको ये राज्य सत्ता दिला दे।
आपके मुताबिक जो कांग्रेस का मैनिफेस्टो है वो दमदार नहीं, हालांकि कांग्रेस इस मैनिफेस्टो को संजीवनी मान रही है और जिस तरह का जिक्र किया है, चाहे वो युवाओं के लिए सरकारी नौकरी की बात हो, उनके लिए स्टार्टअप फंड की बात हो या महिलाओं के लिए 1 लाख रुपए की बात है, ऐसी 25 गारंटी है उनके घोषणा पत्र में। और भी लोगों से बात करेंगे। क्या नाम है भैया?
ओपी भारद्वाज।
ओपी जी, जिस तरह से कांग्रेस ने घोषणा पत्र जारी किया है, क्या लगता है कांग्रेस का घोषणा पत्र कितना, ये चुनाव जो 2024 का है, कितना कारगर रहेगा कांग्रेस के लिए, क्या फायदा मिलेगा इस घोषणा पत्र से?
वैसे जो कांग्रेस ने घोषणा पत्र चुनावी मुद्दा बना के किया है, इस पर जनता क्या करेगी क्या नहीं करेगी ये अलग चीज़ होता है। और किस प्रकार से ये इन्होंने मान लीजिए जो भी चुनावी घोषणा या जो भी मुद्दा बनाया है, ये इसको किस किस तरीके से भविष्य में फॉलो करेंगे ये अलग चीज़ डिपेंड करता है। लेकिन इसमें ये देखना है कि मान लीजिए कथनी और करनी, कथनी ने इन्होंने कह दिया लेकिन करनी कैसे करेंगे ये इन पर डिपेंड करता है। मान लीजिए कहने के लिए हमने तो कह दिया, लेकिन भविष्य में क्या होगा कैसे होगा इसको कोई जानता नहीं है।
नहीं, अगर कोई कलम अगर जो है जिसके पास है उसको पता है उस कलम में इंक कितनी है, कांग्रेस हो या कोई सत्ता पार्टी एनडीए हो, उनको सबको पता है क्या करना है। जैसे कि हिमाचल प्रदेश की बात करें, वहाँ कांग्रेस ने जो बातें कही थी, जो गारंटी की थी, सरकार बनने के बाद उसको फॉलो किया था, उसको पूरा किया था। अब ये चुनाव जो हो रहा हो रहा है पूरे देश का चुनाव है और यही वजह है कि कांग्रेस ने तमाम बातें की है। मनरेगा मजदूरों की जो है, जो उनका वेतन होता है, जो उनका भत्ता होता है, जो उनका एक दिन का, उसको चार सौ रुपये बढ़ाने की बात कर रहे हैं। तीस लाख सरकारी नौकरी देने की बात कही है घोषणा पत्र में। आपके ही बच्चे हैं, उनको भी तो सपना होगा कि नौकरी मिले।
सही, मान लीजिए कह तो दिए हैं, अब इनको करना कहाँ से है ये इन पर डिपेंड करता है। अब ये कहाँ से सोच कर कहे हैं, अब ये कैसे कहा जा सकता है, ये तो भाई भविष्य की बातें हैं और भविष्य के बारे में कौन बता सकता है, कहा जा सकता है, ये इस पर डिपेंड नहीं करता है।
नहीं तो कैसा है कांग्रेस का घोषणा पत्र कितना कारगर रहेगा, क्या वाकई कांग्रेस के घोषणा पत्र से उसको फायदा मिलेगा? चुनाव
अब वैसे कॉन्फिडेंशियल के साथ तो नहीं कहा जा सकता है, लेकिन क्या हो सकता है ये कोई नहीं जानता है।
ये अलग चीज़ें होती है। अब किस तरीके से कहा जाए ये अलग चीज़ है।
अच्छा चलिए हम और भी लोगों से बात करेंगे, क्योंकि जो कांग्रेस का मैनिफेस्टो है उसमें महिलाओं को भी केंद्रित किया गया है। महिलाओं के लिए बात कही गई है कि अगर केंद्र में सरकार बनती है इंडिया गठबंधन की तो महिलाओं को एक लाख रुपए सालाना देंगे, और इसी मुद्दे पर बात करेंगे। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है प्रीति शर्मा।
हाँ, प्रीति जी, अगर एक लाख रुपए आपको बैठे बैठे मिले सरकार की तरफ से तो कैसा लगेगा?
बहुत अच्छा लगेगा। अगर हमें सरकार की तरफ से एक लाख रुपए बैठे बैठे मिलता है बिना कुछ करे तो बहुत अच्छी बात है।
अच्छा, कांग्रेस ने मैनिफेस्टो जो जारी किया है उसमें कहा है कि एक लाख रुपए महिलाओं के लिए भी कहा कि उनको सालाना एक लाख रुपए देंगे, क्या कहेंगी?
तो महिलाओं को इससे बहुत सहारा मिलेगा। कुछ महिलाएँ हमारे यहाँ गरीब हैं, कुछ मतलब महिलाओं के लिए काफ़ी प्रॉब्लम आती है। कोई भी विडो है, किसी के हस्बैंड ने छोड़ दिया, किसी ने कुछ कर दिया, अगर उन्हें सरकार की तरफ से ये सहारा मिलेगा तो उनके।
अभी तक के लिए इतना ही और खबरों के लिए देखते रहिए HornbillTV.